Hello students, welcome to this channel. आज की इस वीडियो में हम मैथमेटिक्स ओलंपियाड से रिलेटेड मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके कल के सेट सी मैथमेटिक्स ओलंपियाड में आपको देखने को मिलेंगे। तो एक क्वेश्चन तो आपको बिल्कुल एडिटिव इनवर्स और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स देखने को मिलेगा, मतलब हमें इसको माइनस करना होता है, ऐसा आपको कोई छाटना होता है। तो minus three by minus seven क्या बन जाएगा, थ्री बाई सेवन। और इसको माइनस करने के लिए हम इसमें से क्या माइनस करेंगे, माइनस थ्री बाई सेवन। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। एक नंबर आपका श्योरली मिलेगा, ऐसा क्वेश्चन आता है। उसके बाद आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता चलूँगा कैसे कैसे क्वेश्चन उसमें आते हैं और सेम एज इट इज़, मतलब मैं आपको इधर जो आपका मैथमेटिक्स है class8 का, उसके 14 चैप्टर हैं, हर चैप्टर से रिलेटेड 5 क्वेश्चन दिखाऊंगा, उनमें से एक क्वेश्चन आ ही जाता है। मैंने सेट ए भी देखा है मैथमेटिक्स ओलंपियाड का और सेट बी भी, तो इन्हीं में से पांचों में से एक टाइप का क्वेश्चन आ ही जाता है। तो जैसे ये देख सकते हैं आप, नेक्स्ट ये देख सकते हैं। तो पहले वाला मोस्ट इम्पोर्टेंट था, इसके बाद आप कुछ इस तरीके का देख सकते हैं, ये वाले क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद ऐसे क्वेश्चंस, क्वेश्चंस जिसमें वैल्यू दी होती है, ये question special olympiad oriented, oriented question है, तो जिनमें वैल्यू दी होती है आपको सोल्व करना आना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन 100% आते हैं। पहले टू क्वेश्चंस में आप देख सकते हैं, इनमें से एक क्वेश्चन आ जाता है। ऐसे आपको सिंपली वैल्यू उसको सोल्व करना है और p का वैल्यू, x का वैल्यू जो भी दिया है उसको निकालना होता है, तो आपको ये आना चाहिए। जैसे इसकी इससे मल्टीप्लिकेशन होगी, इससे होगी, और ये पहले दिया ही है, ए फिर इधर आ जाएगा, वो माइनस में हो जाएगा, और ये माइनस का ये इधर जाके प्लस में हो जाएगा, जो भी है। तो ऐसे आपको ये पता होना चाहिए। आप इनका प्रैक्टिस कर सकते हैं, बिल्कुल पहले दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप प्रैक्टिस के लिए ये क्वेश्चंस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये क्वेश्चन भी 100% आता है। ऐसे m की वैल्यू निकालनी है तो इधर जाके ये मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा, इसके ये इसके मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा। ठीक है, जैसे हम देखें तो 12 minus nine m is equal to four minus ten m, तो नाइन एम इधर है, टेन एम, टेन एम इधर है, तो किसी को किधर ले जाओ कोई नहीं। 12 मान लो हम 4 को इधर ले आते हैं, 12 माइनस फोर, और 9 को उधर ले जाते हैं, minus ten N M plus nine M. तो एम इधर माइनस का 10 है और प्लस का 9 है, तो माइनस का m is equal to eight और एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस एट। तो आप ऐसे कर सकते हैं इसको।
इसके बाद ओलंपियाड क्वेश्चन, ये ज्योमेट्री रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं, तो आपको इनका देख लेना, मैंने आंसर भी दे रखे हैं इनके। तो ये चीज़ें हालांकि इतना शायद ऐसे क्वेश्चन मैंने नहीं देखे थे, तो आप नेक्स्ट पे चलेंगे तो ठीक रहेगा। हाँ, ये क्वेश्चन ऐसे आए थे एवरेज, तो आपको मैं बता दूं एक बार के लिए कि मीन, मीन, मोड और मीडियन और रेंज, इनमें से चारों में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। मीन क्या होता है, जितना भी आपके पास डाटा दिया गया है, नंबर दिए गए हैं, उनको ऐड कर दो और जितने नंबर हैं total number of addition of all number plus total number, वो क्या आ जाएगा, मीन निकल आएगा। मोड क्या होता है, जो भी मैक्सिमम बार होता है नंबर, गिवन नंबर में जो भी मैक्सिमम होता है वो मोड होता है। मीडियन क्या होता है, जो भी नंबर दिए रहते हैं उनको असेंडिंग ऑर्डर में जचा दो और जो बीच का नंबर होता है मिडल वाला, वो मीडियन होता है। रेंज क्या होता है, लार्जेस्ट में से स्मॉलेस्ट को माइनस कर दो, वो रेंज होता है। तो इन चारों में से एक क्वेश्चन आ जाता है, पूछा जाता है। अच्छा, प्रोबेबिलिटी का पूछा जाता है, जैसे कि 52 कार्ड हैं, एक कार्ड उठा लिया और what is the getting a black card, black card तो हमें पता है 13 ब्लैक कार्ड होते हैं, टोटल कितने हैं 52, तो ये इसका प्रोबेबिलिटी होता है। जो नंबर टोटल नंबर में जितना होता है, और ये होता है सॉरी ब्लैक कार्ड 26 होते हैं, हुक्म बोलते हैं और चिड़ी बोलते हैं जिसको, तो ब्लैक कार्ड आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू हो जाती है उधर। ठीक है, आपसे बोल देंगे फिफ्टी टू बच्चे हैं और ट्वेंटी सिक्स को मैथ पसंद है, टेन को इंग्लिश पसंद है और बाकी बच गया सिक्सटीन, सिक्सटीन को GK पसंद है। तो बोल देंगे कोई भी एक बच्चा उठाया जाता है, प्रोबेबिलिटी बताइए कि GK कितने बच्चों को क्या प्रोबेबिलिटी होगी कि GK का बच्चा हो, तो GK के सिक्सटीन बच्चे हैं, टोटल नंबर नीचे लिखा जाता है, तो ये प्रोबेबिलिटी होती है। आपने शायद किया भी होगा। तो ये प्रोबेबिलिटी वाला तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है। उसके बाद आपको मैं दिखाऊं तो इस, हाँ ये बिल्कुल ये वाला क्वेश्चन ऐसा आता है पेरीमीटर का। आपको या तो सर्कुलर पेरीमीटर दिया, पेरी सरकमफेरेंस दी होगी, उसी से फिर रेक्टेंगल बना दिया होगा और उसमें फिर बोला हो गया इसका साइड बताइए या एरिया बताइए। तो पेरीमीटर इज इक्वल टू हम लेंथ इंटू ब्रेथ, अगर रेक्टेंगल बनाया है तो, या स्क्वायर बनाया है तो ए स्क्वायर के बराबर रख के कर सकते हैं। उसके बाद कुछ और उसके बाद मैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताऊं, ऐसा बोल दिया जाएगा कि पाँच हज़ार, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ सोलह स्टूडेंट हैं, इनको कोई टीचर ऐसे रो और कॉलम मतलब ऐसे लगाना चाहता है कि प्रेयर में कि एक रो में और कॉलम में उतने ही बच्चे आए हैं जितने इधर हैं रो में उतने ही कॉलम में आए। तो ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, बोलेगा कि सोलह बच्चे एक्स्ट्रा बच गए, लगा तो दिए थे उसने सही मगर सोलह बच एक्स्ट्रा बच गए। तो बताइए कि एक लाइन में मैक्सिमम कितने बच्चे आएंगे। तो सोलह जो बच गए उसको हम पहले तो माइनस करते हैं, पच्चीस सौ। फिर इसका क्या करते हैं, स्क्वायर रूट करते हैं हम, ठीक है। स्क्वायर रूट में जो आता है फिफ्टी आ जाएगा इसका, तो फिफ्टी बच्चे ऐसे कॉलम में होंगे और फिफ्टी बच्चे रो में होंगे, ठीक है। ये सोलह बच गए, ये ऐसे अलग रहते हैं। तो वो जो भी जितने ज़्यादा बच गए उसको हम माइनस करेंगे और फिर स्क्वायर रूट करेंगे। तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। उसके बाद अंडर रूट वाले तो पूछे ही जाते हैं हंड्रेड परसेंट, तो अंडर रूट निकालना आपको आना चाहिए, ये ऐसे अंडर रूट वाले। और लिस्ट नंबर ये वाले, ये वाले मैंने नहीं देखे थे बाकी सेट में। उसके बाद में रेशो वाले पूछे जाते हैं, तो सिंपली आप वैल्यू पुट कीजिए, हो जाएगा। परसेंटेज वाला भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, in factory women are thirty five percent of all the worker and rest of the worker are man. Rest मतलब fifty five, sixty five percent. The number of man exceed the number of women by two fifty two. Two fifty two man ज़्यादा हैं तो टोटल नंबर ऑफ वर्कर, तो परसेंटेज में देख लेंगे थर्टी फाइव, परसेंटेज में थर्टी परसेंट ज़्यादा हैं और वैसे में टू फिफ्टी टू, तो तीस परसेंट की वैल्यू टू फिफ्टी टू है, वन परसेंट की बाई थर्टी और हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हम आराम से निकाल सकते हैं। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री फोर जा ये, तो टोटल एट फोर्टी स्टूडेंट हमारे पास आ गए। <coughs> तो ऐसे हम आराम से कर सकते हैं। और ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंटरेस्ट, इंटरेस्ट वाले, प्रॉफिट और लॉस वाले। अगर बोल दिया जाए कोई चीज़ को हमने छः सौ नब्बे रुपये में बेचा और ये टेन परसेंट लॉस में बेचा, तो ये जो सिक्स नाइन्टी होती है ना, ये नाइन्टी परसेंट की वैल्यू होती है क्योंकि लॉस में बेचा है। तो बोल देंगे आपको कि पाँच परसेंट प्रॉफिट में बेचने के लिए उसको कितने रुपए में बेचना चाहिए था, तो पाँच परसेंट प्रॉफिट मतलब हंड्रेड में पाँच जोड़ दो, वन जीरो फाइव, हमें वन जीरो फाइव की वैल्यू निकालनी है, डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा। तो ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाता है। उसके बाद ये लीनियर इक्वेशन के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें, ये आपको निकालने आने चाहिए कुछ इस तरीके से। एम और एन की वैल्यू आपको दी होगी, सिंपली आपको वैल्यू पुट करनी है। तो ऐसे क्वेश्चन भी अक्सर पूछे जाते हैं। सिंप्लीफिकेशन का तो पहला क्वेश्चन की जो स्टार्टिंग होती है वो सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन से ही होती है। तो आपको बस ये देखना है, अगर फाइव बाई सेवन है, इसका वैल्यू माइनस में है, माइनस में सिक्स है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हो, इसको पलट सकते हो सेवन बाई फाइव और वैल्यू इसकी प्लस में आ जाएगी, पावर जो है, ठीक है, उसको पलट देंगे, वो पावर प्लस में हो जाएगी। उसके बाद हम नेक्स्ट ऐसे क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे।
तो आपको कुछ ऐसे भी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। <clears throat> डिस्टेंस दिया होगा one by two, one by four बोला होगा, ऐसे कवर करते हैं तो टोटल आपको प्रैक्टिस करनी है। ऐसे क्वेश्चन को भी, ऐसे भी आपको देखने को मिल सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ऐसे क्वेश्चन बिल्कुल देखने को मिलेंगे कल के आपके olympiad, mathematics olympiad set C के क्वेश्चन पेपर में। Thanks for watching this video.